दोस्तों HIMGUARD RO scale में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे एक दोस्त हमसे पूछ रहे थे कि सर क्या कोई ऐसी HANGING SCALE भी आती है जिसको हम दूध नापने के लिए यूज़ कर सकें। नॉर्मली दोस्तों जब हम दूध का काम शुरू करते हैं तो इस तरह का 30 किलो का कांटा या फिर 50 केजी का कांटा और इससे बड़े कांटे यूज़ किए जाते हैं। और एक बात दोस्तों कि दूध को जो नापा जाता है वो लीटरों में नापा जाता है, जो नॉर्मली कांटे आते हैं वो किलो में वजन दिखाते हैं। तो जब भी आपने दूध का काम शुरू करना हो तो आपको वो कांटा लीटरों में कन्वर्ट करना होता है। एक ख़ास बटन दबाकर एम आर का यहाँ से लीटरों में कांटा कन्वर्ट हो जाता है। तो इस पे मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप देख सकते हैं। आज, आज का जो दोस्तों सवाल था उनका, HANGING SCALE को भी दूध नापने के लिए यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये लीटरों में होना ज़रूरी है। तो दोस्तों आज हम आपको कांटा ऑन कर कर ही दिखाते हैं। सबसे पहले मेड इन इंडिया है, 200 केजी का बहुत ही हैवी मॉडल है। तो क्या इसको हम दूध नापने के लिए यूज़ कर सकते हैं? 200 किलो वजन करने के लिए तो सीधा हम वजन यहाँ हैंग करेंगे। तो उनका जो क्वेश्चन था कि क्या हम लीटरों में कर सकते हैं, तो इसके लिए कुछ सेटिंग करनी पड़ती है दोस्तों। और एक लीटर में कितने ग्राम दूध होता है वो भी आपको पता होना चाहिए। वो आप जो लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट है उनके इंस्पेक्टर साहब हैं उनसे बात कर कर सेटिंग करवा सकते हैं कि एक लीटर में कितने ग्राम दूध होता है। कुछ कंपनियां ऑलरेडी कर कर भेजती हैं तो आपको पहले बताना पड़ेगा। तो क्वेश्चन था कि क्या HANGING SCALE में ये फंक्शन होता है, तो दोस्तों हम चेक करते हैं मोड बटन दबाकर। तो यहाँ अभी कुछ नहीं आया है, नेक्स्ट दबाते हैं क्योंकि यहाँ लीटर लिखा आना चाहिए। तो ये आ गया दोस्तों। अब अगर आप वजन करोगे लीटरों में तो ये ली, तो ये लीटरों में दिखाएगा। और अगर आप दोबारा इसको दबाओगे बटन को एम आर के, तो ये दोबारा के जी में कन्वर्ट हो जाएगा। एक बार आपको फिर मैं कर कर दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, तो आपके क्वेश्चन का आंसर है यस, आप weighing scale को, स्पेशली HANGING SCALE को दूध नापने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो इसके अंदर सेटिंग होती है उसमें आपको एक लीटर में एक किलो बत्तीस ग्राम की सेटिंग रखनी होगी, क्योंकि एक लीटर में एवरेज एक किलो तीस ग्राम दूध आता है। तो जब भी आप कांटा खरीदे तो ये सेटिंग ज़रूर चेक करें कि लीटर में एक किलो तीस ग्राम दूध आता है और वजन रखकर भी आप चेक करें कि अगर पाँच किलो का बट्टा आपने रखा है तो पूरा पाँच किलो यहाँ डिस्प्ले हो रहा है कि नहीं हो रहा है। दोस्तों, अगर कांटों के बारे में आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो हमारा चैनल HIMGUARD RO scale ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल कर कर दिखाएंगे कि दूध को कैसे नापते हैं और फ़ायदा किस में है। HANGING SCALE वाला कांटा दूध नापने के लिए लेना चाहिए या फिर तीस किलो का इस तरह का या फिर पचास के जी का इस तरह का। तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। Thank you.